Hello guys and welcome back to another video और जैसा किया आप लोग देख सकते हैं मैं आचुका हूँ guys Totally Accurate Battle Simulator के साथ और आज हम लोग test out करने वाले हैं कुछ नई troops तो सबसे पहले guys मैं शुरू करता हूँ एक सिकंड ये ये नहीं अरे ये नहीं भाई आज हम लोग guys ancient troops test करने वाले हैं और देखते हैं कि कौन से troops कितने powerful हैं तो शुरू करते हैं हम लोग इन दोनों shield वाले बंदों से और guys दोनों ही काफी तेजी से बढ़ रहे हैं देखना ये है कि कौन किसको मारता है आए ये slow motion में देखते हैं और यहाँ पे red वाले ने पहले मार दिया है फ्रोष्ट भाई मैं ब्लू टीम को चूज करूगा भाई अब ब्लू टीम ठीक है तो ब्लू ले ले और red जीत गई येस वाट भाई तूने जैसे भाई चूज क्या हूँ ऐसे मेरी टीम जीत गई thank you so much guys I mean chop more like chop बलना चाहिए मेरे को फ्रोष्ट भाई ये क्या कर रहो भाई क्या formation बनाओगे क्या हाँ ये ले ये तेरा formation है और अब अपने लोग अपना design करते है okay guys मेरे को ये वाला formation थोड़ा अच्छा लग रहा है हमारी टीम के लिए you know let's see कौन जीता है त्रिशूल या फिर तीर धनुष मतलब reverse तीर धनुष all right यहाँ पे घमासान लड़ाई हो चुकी है दोनों ही टीम के बंदे एक दूसरे के मूँ पे कवच मार रहे और ओ भाई ये ऐसा क्यों लग रहा है भाई कि मुंबई की जो लोकल ट्रेन होती है न एक तुम वैसे भसर मचा दिया है और एक दूसरे को शाम में ऑफिस से जाते समय धक्का मार रही है लोग अब यार यार यह क्या हो रहा है ओ ओ चॉपके टीम का एक बंदा मरा पड़ा है गाई बहुत बड़ी बात है यहाँ पर और शिट मैन ने अपनी कमबैक करना शुरू कर दिया है यहाँ पर लोग जो है कुछ जादा ही इंटेंसिफ फाइटिंग कर रहे गाईज और यहाँ पर रेट टीम के नंबर्स अभी फिलहाल तो मेरे को जादा दिखाई दे रहे लेकिन ओमाई गोड मेरे लेफ्ट साइड के बंदे सार प्रो लोग है ऑल राइज यहाँ पर दो टाइब के ट्रूप का नवहने टेस्ट कर लियें अब ठायम है फोड़ा सा ना चेंज करने का तो मैं अब सतीशा को बिलाता हूँ यहाँ पर मैं एक फॉर्मेशन दे दिया है मैंने अपनी टीम को और चॉप की भी यहाँ पर फॉर्मेशन रेडी हो चुकी है लेकिन चॉप यहाँ पर अपने दो स्नेक आर्चर्स लगा रहा है यही दो चीज आपको बहुत भारी पड़ेगे भाई और आप भाई साब यह तो साब फेक रहे है यार मेरे बंदों का डिफेंस यहाँ पर गाईस बहुत ही जादा वीक हो सकता है अगर हम लोगों ने ध्यान नहीं दिया तो उपर से मेरे भाले वाले लोग यहाँ पर मार रहे हैं और यह दोनों स्नेक आर्चर बैट करके भाई र सारे शील्ड वाले बंदों को मार दिया है और अब सिर्फ और सिर्फ भाले वाले लोग बचे यह मेरा कमबैक भाई आप मेरे को टुचो मुच्चो समध रहे था ना अब यह देखिये साब भाई पाला अंदर चला गया भाई साब मेरे को समझ नहीं आ रहे ओ माई गॉड अब यह क्या साब है भाई क्या डसर है मेरी टीम को काईज ऐसा लगता है जैसे चौप की टीम का यह साब वाला स्ट्राइटीजी बहुत ही पढ़िया अरे भाई साब उसको पिछवाडे पे काट लिया यार फ्रॉट भाई जहर हर शरीड के हिससे बैं पहुचना चाहिया अने तो लड़ाई किस काम की भाई ओ भाई साब यार साब कितना दूर दूर तक जा रहा है गाईस सैडली हम लोग यह राउंड जीच चुके हैं and this is a perfect example कि सिर्फ आप formation बदलने से कैसे match जीत सकते हो चौप के टीम में सिर्फ दो बंदे थे लेकिन उन्होंने हमारी पूरी सेना का यार तबाही मचा दिया सोच रहे हो और इस बार मैं गलती नहीं करूंगा इस बार हम लोग यार हॉप लाइट और यहाँ पर सरीसा का कॉम्बो यूज करेंगे and let's see कि कौन जीता है फ्रोष्ट भाई ये वाला मैं ही जीतू का भाई देख रहा हूं मेरे बंदे क्य स्मार्ट लगने से कुछ नहीं हो तो oh my god guys यहाँ पर मेरी टीम बहुत ही तेजी से मर चुकी है और chop की टीम जीत कई क्या comeback कर रहे हो यार I mean एक round तो तुमने जीती लिया था भाई दूसरा भी जीत लिया what the hell guys score अभी बराबरी का चल रहा है जहां तक मेरे को पता है दो मैच मैंने जीते हैं डो मैचेस चॉपने जीते ठीए जाइए यहाँ पर चॉपनी टीम को काफी बंडिया तरीके से डिजाइन किया है तो मैं यहाँ पर एक लोगों भाई और लगा डिले देखते है रोष्ट बाई या दो चीटिंगाया में मेरे सारे बंदय उड़ गए लेकि पूपरो आई थिंक यह साप के वज़े से कन्फ्यूज हो गए है गाईज एडो नहीं चलाना मत चलाना बताओ अपने बंदे गुडा दिया यार ओ भाई सहब यह साप तो भाई खेल गए हम लोग के साथ गाईज फ्रोश्ट भाई देखा आपने यार इतना ज्यादा भारी बरकम ट्रूप इस्तमाल क्या पर भी नहीं आ रहा है अब यह नल्ले है भाई किसी काम की नहीं है यह आल राइट गाईज तो अब टाइम है अपर लोग यहाँ पर एक और बार बलीस्टा स्पॉन कर लेते क्योंकि तो को टेस्टिंग करना जरूरी है अल्दो मेरे को मन तो अगर आप अपने टूप्स को फहला फहला कर लगाओगा तो यार बलब सई strategy यह है देखो मेरे बनके यार आई तिंग मेरे को मार देंगे ऐन्द यहां पर वूम देखा मैरे बंके यहां वार से हांपर यह घमासान युद हो रहा है गाईज आप लोग देख सकते हो यह लो ओ भाई क्या गायोब हो रहे हैं बैटल फील्ड पे से बंदे गाईज एक एक करके लोग मरते जा रहे हैं जैसे कुछ हो ही नहीं रहा है कसम से बोल रहा हो भाई बहुत बुरा दिन देखने को मिल रहा है और आखरी पंदा हमारा यहां पर अटेक करते हुए और इसकी भी बैंड बजा दी गई है गाईज चॉप करेंटली यहां पर लीड पर चल रहा है आई थिंक चॉप का स्कोर है चार और तो और मेरा स्कोर है दो आई डॉट नो यार जो भी स्कोर होगा मैं कोशिश करूंगा स्क्रीन पर डिस्प्ले कर देने की अभी यहां पर मिनाटार के बर्स कराते हैं हम लोग यहां पर I THINK हम लोग शिल्ड बेरर के साथ स्टार्ट करवाते है ठीक है फ्रोश्ट भाई यह मिनाटर तो बहुत खतरनाग लग रहा है भाई अबे है भी खतरनाग तु देख रहा है देख भाई इसको एकदम प्योर सांड कहेंगे गाईस देखो या बूम भाई क्या उड़ा दिया बन देखो फ्रोश्ट भाई उसका कहा शील्ड चला गया भाई अबे यार यह पटक पटक कहा गाँ भाई इससे बच एक साप कोन छोड़ रहा है तुम्हारी ऐसी कि तैसी कि त्रोश्ट भाई आइट साप वाला बंदा भी था भाई ओ हाऊ दिखो फ्रोश्ट भाई उसको एक साप वाला बंदा है पीचा से और यार लेकिन कोई बात यह में देख रहे हैं घुमा घुमा के फेक रहा है भाई सहप धोभी पचाड के साथ यहां पर इस बंदे को लेटा लेटा के पुछा बना के मारा जा रहा है एइंड इसके साथ हम लोग एक और राउन जीट जुके है ladies and gentlemen इसी के साथ अपने हाथ कड़े कर दीजिए और like के बटन को दबा दीजिए अबे रुकना मैं आभी टेस्टिंग कर रहा हूँ all right guys now it's time for 10-15 भाले वाले लोग versus हमारा पागल सांड और पागल सांड यहाँ पर full speed में जा रहा है भालो वालो को उच्छाल दिया है उसने अपने कंदो का इस्तिमाल करके एंड टेकना यह है कि क्या यह भाले वाले इसको रोक पाते है या फिर पिचक जाते है भाई मेरा बंदे तो आपको मार रहा है भाई बे रहमी से अबे तु शूर है क्या मेरे को लगता है यहाँ पर ओ उरे भाई इसको क्या घुमा के फेक रहा था लेकिन हमारा बिचारा यार मिनटार मारा गया इन दरिंदे भालो वालो के आ रहा थो इसलिए हुआ क्योंकि भाला दूर से ही मार देता है अल्राइट ब्रो तो अब टाइम में ज्यूस जो की ग्रीक गॉड है गाईज उनकी दस की आर्मी रखते नहीं अक्चुली एक रखते यार पहले एक से ट्राइ करते है फ्रोस्ट भाई यार मैं तो जीत जाओंगा और तो मैं क्या करूँ भाई मेरी गलती थोड़ी ओ भाई देखो लाइटनिंग निकल रही है मिनाटार के अंदर से ऐसा लग रहा है गाईज फ्लैश बन गया है हमारा मिनाटार यहां पर और ओ माई गॉड भाई क्या मार रहा है पटक भाई पटक छोड़ मत इसको इसकी तैसी दी तैसी एड्रेटीव जीच चुकी है गाईज यहां पर ज्यूस को हरा दिया है हम लोगों ने फ्रॉस्ट भाई मेरे को रिबैट चाहिए बाई एक काम करते यार दस-पंद्रा ज्यूस बुलाओ भाई ठीक है उसके बाद 10-15 मिनाटार से लड़वाते है और तेरा मैंने ज्यूस चूस किये है और तेरा भाई अब मिनाटार लगाते हम लोग अपनी टीम में और थोड़ा फैला फैला के लगाते यहां जो स्ट्राटीजी चौप ने यूस की थी वही स्ट्राटीजी के साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे गाईज एंड मिनाटार यहां पर प पुरा लग रहा है उनको वापस बुलाओ भाई ने तो मैं मैच कैंसल करवा दूंगा अरे आरे भाई उन्होंने अल्रेडी उसको बैंक बैंक कर दिया है और इसी के सोब सारे के सारे ज्यूस जमीर की धूल चाटते हुए दिखाई दे रहे हैं और हमारे मिनाटार यहां प बारा है भाई आपने आपको पता है नज्यूस भगवान है आरे भाई साब भगवान को भगवान की घर में ले जाके मार दिया भाई देख रहे हो पावर देख रहे हो भाई मिनाटार की ऑल राइट गाई अप टाइम है मिनाटार वर्स यहां पर हम लोग आर्चर रखते है और यह तो बहुत ज्यादा साप आ गए भाई मैं तो तुरा थार जाओंगा वाई आपके दो बंदे चले गए उदर अब एक हिसका क्या हो गया ओमाई गाड इस बैचारे के लिए बुरा लग रहा है गाई इसको देखो यह ऐसे कर रहा है अरे अकेला चोड़ो तुमार दूसरे वाले को ओके गाई अभी तो लग रहा है यह पटक पटक के मार रहे हैं लेकिन यहाँ पर इतने सारे साप है ओ भाई यह मिन टोर गया इसको बहुत सापों ने काट लिया है और कहां मार रहा है भाई बेचारे के पेंट पे मार दिया तूने यार गाईज हम लोग आउंड हार गये ओ मैन क्या खेल रहे थे गाईज लेकिन आइमीन क्या ही बोलो यार अब कभी कबार किसमत साथ नहीं देती है एनिवेज एक काम करते इस बार यार ओल आउट वार करते गाईज ठीक है सेम स्ट्राटीजी रहेगी बट इस बार जो प्लेस्मेंट होगी वह होगी काफी जादा फैला करके ट्रूप्स को लगाया जाएगा एंड इस विल भी दे लास्ट बैटल सो मेक शोर अगर आपको और ऐसी वीडियो देखनी है तो चैनल पर यार सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड अगर वीडियो पसंदार ही है तो इस वीडियो को जल्दी से जल्दी 50,000 लाइक्स में पहुचा दीजिए फ्रोष्ट भाई मैं बंदों को उपर भी लगा रहा हूँ भाई तूने तो यार मस्ट स्ट्राटीजी ढून ली है मतलब जितने बंदे उनको च्छतों पे लगा दो और उसके बाद भाई साब कोई प्राबलम ही नहीं है ग समीन को घेर लिया है चारो तरफ से ओ भाई एक दो साब तो हवा में लहरा रहे है वोट इस गोइंग ओन भाई ये क्या हो रहा है ओके गाईज ऐसा लगता है जैसे कि अभी के लिए हम लोगों का बैटल अंडर कंट्रोल दिखाई दे रहा है मीना टॉर्स यहां पे भाई स जीट चुके है आई होप आप लोगों को मजा आया होगा कौन कितना बार जीता कॉमेंट सेक्शन में बता देना मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई से यू लेटर एंड स्टे फ्रॉस्टी